आप अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे मेरा डेस्कटॉप देख पा रहे होंगे और यहाँ पर आप देखिए सीसी का एक आइकॉन बना हुआ है और साथ ही साथ सी एस थ्री का भी आइकॉन बना हुआ है। मैंने अपने कंप्यूटर में सी एस थ्री भी इंस्टॉल करके रखा है और सीसी का लेटेस्ट वर्जन सी सी ट्वेंटी ट्वेंटी भी इंस्टॉल करके रखा है। तो चलिए सबसे पहले हम लोग सी सी ट्वेंटी ट्वेंटी जो फ़ोटोशॉप का लेटेस्ट वर्जन है वो स्टार्ट करते हैं। मैंने डेस्कटॉप में दिए गए इस आइकॉन पर डबल क्लिक किया और फ़ोटोशॉप स्टार्ट हो रहा है। फ़ोटोशॉप कितनी जल्दी स्टार्ट होगा ये आपके कंप्यूटर के कॉन्फ़िगरेशन के ऊपर डिपेंड करता है। फ़ोटोशॉप कौन से विंडो ऑपरेटिंग सिस्टम में इंस्टॉल होता है, उसके लिए कंप्यूटर में क्या कॉन्फ़िगरेशन होना चाहिए, इन सब के ऊपर एक अलग से वीडियो दिया गया है जिसे आप चाहें तो देख सकते हैं। यहाँ देखिए फ़ोटोशॉप स्टार्ट हो चुका है और यहाँ पर ये उसका Home Screen है। इस स्क्रीन को जो सबसे स्टार्टिंग में आता है फ़ोटोशॉप स्टार्ट करते के साथ, उसे हम लोग Home Screen बोलते हैं। फ़ोटोशॉप के पुराने वर्जन में Home Screen नहीं दिया गया है। आइए इस फ़ोटोशॉप को मैं क्लोज करता हूँ और फ़ोटोशॉप का पुराना वर्जन सी एस थ्री स्टार्ट करता हूँ। मैंने इसे क्लोज कर दिया और अब मैंने डेस्कटॉप पे सी एस थ्री के आइकॉन पे डबल क्लिक किया। आप देख सकते हैं सी एस थ्री स्टार्ट हो रहा है। सी एस थ्री स्टार्ट होते के साथ यहाँ पर लेफ्ट साइड में टूल बॉक्स आ जाता है और राइट साइड में हमें पैनल्स नज़र आते हैं और बीच में ये खाली हिस्सा रहता है जिसे हम लोग वर्क स्पेस कहते हैं। इस हिस्से पे आप डबल क्लिक करके कोई सा भी फ़ोटो ओपन कर सकते हैं। जैसे ये देखिए मैंने यहाँ पर डबल क्लिक किया और डेस्कटॉप में से एक फ़ोल्डर ले लेता हूँ। यहाँ पर से मैंने सैम्पल इमेज नाम का फोल्डर ओपन किया और एक फ़ोटो पे डबल क्लिक किया तो वो फ़ोटो यहाँ पर ओपन हो गया। कोई दूसरी फ़ोटो मुझे ओपन करनी है तो इसी खाली जगह पे मैं डबल क्लिक करूँगा, कोई दूसरा फ़ोटो सेलेक्ट करूँगा और वो फ़ोटो ओपन हो जाएगा। ये देखिए। लेकिन फ़ोटोशॉप के नए वर्जन सीसी में अभी आपने देखा कि फ़ोटोशॉप स्टार्ट करते के साथ सबसे पहले Home Screen आता है। आइए इसे मैं क्लोज करता हूँ और दोबारा Adobe Photoshop C C twenty twenty start करता हूँ। मैंने आइकॉन पे डबल क्लिक किया और ये फ़ोटोशॉप स्टार्ट हो रहा है। आप देख सकते हैं फ़ोटोशॉप स्टार्ट हो गया है और यहाँ पर लेफ्ट साइड में टूल बॉक्स नज़र नहीं आ रहा है, राइट साइड में कोई पैनल्स नज़र नहीं आ रहे हैं, उनके बजाय यहाँ पर Home Screen नज़र आ रहा है। ये जो स्क्रीन आप देख पा रहे हैं इसे Home Screen कहते हैं। यहाँ पर आप डबल क्लिक करके फ़ोटो ओपन नहीं कर सकते। अगर आपको फ़ोटो ओपन करना है कोई सा तो आपको लेफ्ट साइड में दिए गए इस ओपन ऑप्शन को यूज करना पड़ेगा या फिर फाइल मेनू में जाके ओपन ऑप्शन सेलेक्ट करना पड़ेगा या फिर इस हिस्से पे किसी भी फ़ोटो को ड्रैग करके लाना पड़ेगा और छोड़ना पड़ेगा।
कई लोगों को ये Home Screen का फीचर अच्छा लगता है, कई लोग को ये फीचर अच्छा नहीं लगता है। इस Home Screen के बारे में थोड़ी देर में हम डिटेल में देखेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि अगर आपको ये Home Screen पसंद नहीं आता है, अगर आप चाहते हैं कि आपका फ़ोटोशॉप का नया वर्जन भी पुराने वर्जन जैसा स्टार्ट हो, स्टार्ट होते के साथ लेफ्ट साइड टूल बॉक्स आ जाए और राइट साइड पैनल्स नज़र आने लगे और बीच वाले हिस्से पे आप डबल क्लिक करके फ़ोटो ओपन कर पाएँ, तो इस सेटिंग को आप चेंज कर सकते हैं। इस Home Screen को आप परमानेंटली डिसेबल कर सकते हैं। परमानेंटली डिसेबल करने के लिए आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर एडिट मेनू में जाना है। एडिट मेनू में आपको जाना है और यहाँ पर प्रेफरेंस में जाना है और यहाँ पर जनरल में जाना है। आप कीबोर्ड से कंट्रोल के बटन दबा के भी इस सेटिंग में जा सकते हैं। ये देखिए एक बॉक्स ओपन हो गया है प्रेफरेंस का। यहाँ पर आप देखिए by default auto show the home screen, यहाँ पर एक ऑप्शन आपको नज़र आ रहा होगा auto show the home screen. By default ये ऑप्शन ऑन रहता है, इसे आपको ऑफ कर देना है। यहाँ पर मैंने इसे ऑफ कर दिया और इसे ओके कर दिया और अब मैं एक फ़ोटो ओपन कर लूँगा। एक फ़ोटो ओपन करने के बाद आपको फ़ोटोशॉप क्लोज करना है, आपको पहले ही क्लोज नहीं करना है। मैं ओपन ऑप्शन में गया और यहाँ पर से एक फ़ोटो मैंने ओपन किया, एक फ़ोटो ओपन हो गया है। अब मैं इस फ़ोटो को क्लोज कर दूंगा और फ़ोटोशॉप को रीस्टार्ट कर लूँगा। ये देखिए मैंने Adobe Photoshop के आइकॉन पे डबल क्लिक किया, फ़ोटोशॉप स्टार्ट हो रहा है। फ़ोटोशॉप स्टार्ट हो चुका है और अब देखिए फ़ोटोशॉप स्टार्ट होते के साथ Home Screen आपका नज़र नहीं आ रहा है। सीधे आपको लेफ्ट साइड पे टूल बॉक्स नज़र आ रहा है और राइट साइड में अलग-अलग पैनल्स नज़र आ रहे हैं और इस खाली हिस्से पे आप डबल क्लिक करके कोई सा भी फ़ोटो ओपन कर सकते हैं। ये देखिए मैंने यहाँ पर डबल क्लिक किया और कोई सा भी फ़ोटो मैंने ओपन कर लिया। आपको यहाँ पर इस फ़ोटो के साइड साइड में खाली एरिया नज़र आ रहा होगा। फ़ोटोशॉप के पुराने वर्जन में किसी भी खाली हिस्से पे डबल क्लिक करके आप फ़ोटो ओपन कर सकते थे, लेकिन यहाँ पर राइट क्लिक नहीं होगा, यहाँ पर आप फ़ोटो डबल क्लिक करके ओपन नहीं कर सकते। अगर आपको कोई दूसरा फ़ोटो ओपन करना है तो या तो आपको फाइल मेनू में जाना पड़ेगा और ओपन ऑप्शन सेलेक्ट करना पड़ेगा, या फिर इस मीडियम ग्रे कलर के एरिया पे आपको राइट क्लिक करना पड़ेगा। ये देखिए यहाँ पर मैं एक लाइन बनाता हूँ, यहाँ पर आपको राइट क्लिक करना है और ओपन डॉक्यूमेंट ऑप्शन सेलेक्ट करना है। अगर आप इस नीचे वाले हिस्से पे राइट क्लिक करेंगे तो ये देखिए कुछ दूसरे ऑप्शंस आ रहे हैं, लेकिन अगर आप इस वाले हिस्से पे राइट क्लिक करेंगे तो ओपन डॉक्यूमेंट का ऑप्शन आएगा और उसके बाद फिर आप फ़ोटो ओपन कर सकते हैं। ये देखिए दूसरी फ़ोटो भी ओपन हुई है, लेकिन ये भी टैब में ओपन हुई है। अब आपको दूसरा फ़ोटो ओपन करना है तो आपको क्या करना है, इस वाले हिस्से पे क्लिक करना है। इस वाले हिस्से पे मैंने यहाँ पर राइट क्लिक किया, ओपन डॉक्यूमेंट, ये तीसरा फ़ोटो मैंने ओपन कर लिया और ये देखिए ये तीसरी फ़ोटो भी टैब में आ रही है। जबकि फ़ोटोशॉप के पुराने वर्जन में क्या होता था कि सारे के सारे फोटोग्राफ्स अलग-अलग विंडो में ओपन होते थे।
तो फ़िलहाल तो हमने देखा कि Home Screen कैसे डिसेबल करना है परमानेंटली। अगर आपको Home Screen दोबारा वापस लाना है तो दोबारा आपको एडिट मेनू में जाना है और यहाँ पर प्रेफरेंस में जाना है और जनरल में जाना है और यहाँ auto show the home screen इस ऑप्शन को ऑन कर लेना है। ये देखिए मैंने auto show the home screen option को ऑन कर लिया, ओके किया और अब मैं फ़ोटोशॉप को दोबारा रिस्टार्ट करता हूँ। मैंने डबल क्लिक किया, फ़ोटोशॉप रिस्टार्ट हो रहा है और ये देखिए फ़ोटोशॉप रिस्टार्ट होते के साथ यहाँ पर आपको Home Screen नज़र आ रहा है। इस Home Screen में आपको फ़ोटो ओपन करने के लिए यहाँ पर इस ओपन बटन का इस्तेमाल करना पड़ेगा या फिर फाइल मेनू में जाके ओपन ऑप्शन का इस्तेमाल करना पड़ेगा। आप इस खाली हिस्से पे डबल क्लिक करके फ़ोटोज़ को ओपन नहीं कर सकते हैं। तो ये देखिए मैंने एक दोबारा एक फ़ोटो ओपन किया, मैंने ओपन बटन पे क्लिक किया, एक फ़ोटो मैंने ओपन कर लिया। ये देखिए फ़ोटो ओपन हो गया है। अब दोबारा कोई फ़ोटो ओपन करना है तो इस बार आपको क्या करना है, इस खाली ग्रे कलर के बार पे क्लिक करना है। राइट क्लिक, ओपन डॉक्यूमेंट, कोई सा भी एक फ़ोटो ओपन कर लिया मैंने दोबारा। आप चाहें तो मल्टीपल फ़ोटो भी ओपन कर सकते हैं। अगर आपको Home Screen दोबारा चाहिए, आप चाहें तो यहाँ पर राइट क्लिक करके फ़ोटो ओपन कर सकते हैं। आप चाहें तो फाइल मेनू में ओपन ऑप्शन में जाके भी फ़ोटो ओपन कर सकते हैं। और आप चाहें तो यहाँ पर इस होम बटन पे, यहाँ पर आप देखिए होम बटन का एक आइकॉन दिया हुआ है, इस बटन पे आपको क्लिक करना है और क्लिक करते के साथ आपका Home Screen दोबारा ओपन हो जाएगा। फिर आप ओपन ऑप्शन में जाके फिर से फ़ोटोग्राफ ओपन कर सकते हैं। अगर आपका Home Screen ऑन रहेगा तो जो भी फ़ोटोग्राफ आप ओपन करेंगे वो रिसेंट डॉक्यूमेंट के रूप में सेव हो जाता है। जैसे इन सारे फ़ोटोग्राफ्स को मैं क्लोज कर देता हूँ। ये देखिए मैंने सारे फ़ोटोग्राफ्स को क्लोज कर दिया, Home Screen दोबारा आ गया और जो भी फ़ोटोग्राफ्स मैंने थोड़ी देर पहले ओपन किया था वो यहाँ पर रिसेंट डॉक्यूमेंट के रूप में शो हो रहा है। अगर मैं फ़ोटोशॉप को रिस्टार्ट भी करूँगा, जैसे ये देखिए मैंने फ़ोटोशॉप को रिस्टार्ट किया, फ़ोटोशॉप को रिस्टार्ट करने के बावजूद भी वो जो रिसेंट डॉक्यूमेंट रहते हैं वो वहाँ पर शो होते हैं। ये देखिए फ़ोटोशॉप रिस्टार्ट हो चुका है और इस एरिए पे आप देख सकते हैं कि रिसेंट डॉक्यूमेंट शो हो रहे हैं, जो भी डॉक्यूमेंट आपने लास्ट टाइम इस्तेमाल किया था। बाय डिफ़ॉल्ट फ़ोटोशॉप में क्या होता है कि लास्ट के 20 रिसेंट डॉक्यूमेंट को वो यहाँ पर शो करता है। आप चाहते हैं कि वो हज़ार डॉक्यूमेंट शो करे तो आप ऐसी सेटिंग भी कर सकते हैं। आप चाहते हैं कि वो कोई भी रिसेंट डॉक्यूमेंट शो ना करे तो ऐसा भी आप कर सकते हैं। ऐसा करने के लिए क्या करना है, ऐसा करने के लिए आपको एडिट मेनू में जाना है। मैं एडिट मेनू में गया, एडिट मेनू के अंदर आपको प्रेफरेंस में जाना है, प्रेफरेंस के अंदर फाइल हैंडलिंग में जाना है। यहाँ पर आपका प्रेफरेंस का बॉक्स ओपन हो जाएगा। यहाँ पर नीचे में आप देखिए रिसेंट फाइल लिस्ट कंटेन ये बताया हुआ है, ये एक ऑप्शन दिया हुआ है जो बाय डिफ़ॉल्ट 20 सेट है। तो आप चाहें तो इसे हज़ार कर सकते हैं, आप चाहें तो इसे सौ कर सकते हैं, आप चाहें तो इसे ज़ीरो कर सकते हैं। जैसे मैंने इसे कर दिया ज़ीरो, ओके किया और यहाँ पर किसी भी एक फ़ोटो पे डबल क्लिक किया, वो फ़ोटो ओपन हो गया। लेकिन इस बार अगर मैं क्लोज करूँगा इस फ़ोटो को तो ये देखिए Home Screen से रिसेंट फाइल्स गायब हो चुके हैं। मैं कोई सा भी फ़ोटो ओपन करूँगा, जैसे मैंने यहाँ पर से चार पांच फोटोग्राफ्स ओपन कर दिया, वो सारे के सारे फोटोग्राफ्स यहाँ पर ओपन हो गए हैं। इन सभी को अब मैं क्लोज करता हूँ। मैंने क्लोज कर दिया और ये देखिए रिसेंट फाइल्स बिल्कुल नज़र नहीं आ रहे हैं, क्योंकि रिसेंट फाइल का वैल्यू हमने ज़ीरो डाल दिया है। तो आप चाहें तो ये Home Screen को भी डिसेबल कर सकते हैं, आप चाहें तो जो रिसेंट फाइल जो यहाँ पर नज़र आती है उसे भी डिसेबल कर सकते हैं।